हमारे विभिन्न ज्ञानवर्धक कार्यक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सकें हमारा कार्यक्रम सबसे पहले।
जन्म कुंडली अध्ययन के अंतर्गत आज मैं आप लोगों के सम्मुख एक 24 वर्षीय युवक की जन्म कुंडली का अध्ययन करूँगा। ये कुंडली आपके सम्मुख उपस्थित है, आप इसमें ग्रह स्थिति देख सकते हैं। बारी बारी से इनके प्रश्नों के उत्तर जानेंगे। इनके कुछ प्रश्न हैं अपने जीवन से संबंधित, उन प्रश्नों को जानेंगे। आइए एक बार ग्रह स्थिति देख लेते हैं। देखिए, ये मिथुन लग्न की कुंडली है। इस मिथुन लग्न की कुंडली में लग्नेश जो बुध हैं वो सूर्य तीसरे भाव के स्वामी सूर्य के साथ पंचम स्थान में सूर्य बुध की युति बुधादित्य योग लगाकर बैठे हैं। मिथुन लग्न की कुंडली में पहला योग कारक ग्रह बुध, शुक्र, शनि, गुरु, ये चार ग्रह योग कारक बनते हैं। मिथुन लग्न की कुंडली के लिए बुध, शुक्र, शनि और गुरु ये चार ग्रह योग कारक होते हैं। हम चंद्रमा और जो सूर्य हैं उसे सम ले लेते हैं। मंगल को मारक का यहाँ पर संज्ञा दी गई है। अब देख लेते हैं तो लग्नेश जो बुध हैं वो पंचम स्थान में जाकर 26 डिग्री के साथ मृत अवस्था में बैठे हैं। तीसरे भाव के स्वामी सूर्य के साथ सूर्य यहाँ पर 22 डिग्री के साथ वृद्ध अवस्था में है। सूर्य ने बुध को अस्त कर दिया है क्योंकि दो डिग्री का फर्क है दोनों के अंदर। नवमेश शनि दसम स्थान में केतु के साथ युति बनाकर शनि केतु की युति श्रापित दोष और पितृदोष। शनि की डिग्री यहाँ पर सात है जो कि वृद्ध अवस्था के साथ है, वहीं केतु की डिग्री बारह है जो कि युवावस्था के साथ है। तो केतु शनि की युति श्रापित दोष और पितृदोष यहाँ पर लगा हुआ है। मंगल एकादश और छठे भाव का स्वामी होकर तीसरे हाउस में बैठे हैं ग्यारह डिग्री के साथ कुमार अवस्था के साथ। गुरु इस कुंडली के लिए सप्तमेश और दसमेश, करियर का मालिक, व्यापार का मालिक होकर सप्तम स्थान में मूल त्रिकोण राशि में हंस योग में बैठे हैं अपने ही मूल त्रिकोण राशि में बीस डिग्री के साथ कुमार अवस्था के साथ। अब यहाँ देखें तो चतुर्थ स्थान में चंद्रमा, राहु और शुक्र ये तीन ग्रह बैठे हुए हैं। चंद्रमा यहाँ पर 21 डिग्री के साथ कुमार अवस्था में, राहु 12 डिग्री के साथ युवा अवस्था, शुक्र 18 डिग्री के साथ युवा अवस्था में है। यहाँ पर ध्यान देने वाली बात है कि शुक्र यहाँ पर नीच के हैं, पंचम स्थान में बुध सूर्य के, सूर्य नीच का है जो कि बुध के साथ है, लेकिन ये नीचभंग राजयोग बन गया क्योंकि दो ग्रह आपस में परिवर्तन कर लिए। बुध जो है वो परिवर्तन करके बुध चले गए शुक्र के घर में और शुक्र चले गए बुध के घर में। छह नंबर देख रहे हैं जहाँ शुक्र चले गए बुध के घर में, सात नंबर शुक्र का घर है वहाँ बुध चले गए, तो नीच भंग राजयोग हो गया। यहाँ पर नीच का दो ग्रह है, शुक्र है और सूर्य है। सूर्य नवांश कुंडली में ऊंची का है इसलिए नीच भंग राजयोग है। और जो शुक्र है वो यहाँ पर बुध के साथ परिवर्तन के कारण इनकी कुंडली में नीच भंग राजयोग बन जा रहा है। राहु चंद्रमा का ग्रहण दोष, राहु शुक्र का अभूतवक दोष, राहु चंद्रमा का ग्रहण दोष इनको मन भटकाएगा, पढ़ाई में मन लगने नहीं देगा और हमेशा मन भटकाने का काम करेगा। दसम स्थान करियर का रिलेटेड जो शनि है भाग्य का मालिक नवम स्थान का, वो दसम स्थान में बैठा है, भाग्य को भी केतु स्लो कर देगा उस भाव में बैठकर। अब इनके कुछ प्रश्न है, प्रश्नों का एक बार जान लेते हैं। इनकी इनका जो पहला प्रश्न है वो ये है कि मेरे कुंडली में कितने राजयोग हैं और उनमें कितना बल है। दूसरा कुंडली इनकी कुंडली में है कि मैं काफ़ी मेहनत करता हूँ, मेरे जन्म कुंडली में महाधनी बनने के योग हैं या नहीं। तीसरा है कि गृहस्थ जीवन मेरा कैसा रहेगा, यानी इन्होंने अपने वैवाहिक जीवन के बारे में जानना चाहा है। पुत्र संतान होगी या नहीं, ये विशेष रूप से पुत्र संतान के लिए विचलित हैं। चतुर्थ प्रश्न है, जीवन में शत्रु मुझ पर हावी रहेंगे या मैं शत्रु पर हावी रहूंगा। गुरु की दशा के बारे में इन्होंने जाना है। इनका पांचवा प्रश्न गुरु की दशा के बारे में है। छठा प्रश्न इस इनका जो है बिजनेस के दृष्टिकोण से कुंडली कैसी है। राजयोग इनकी कुंडली में जो मैं राजयोग बताता जाऊंगा उसी में इनको सभी प्रश्नों को उत्तर मिल जाएंगे। ग्रहों की स्थिति मैंने समझा दिया। षडबल में सबसे बलवान ग्रह चंद्रमा है, दूसरे स्थान पर शुक्र, तीसरे स्थान पर शनि, चतुर्थ स्थान पर मंगल, पांचवें स्थान पर बुध, छठे स्थान पर गुरु और सातवें नंबर पर सूर्य। आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं। सबसे कमजोर ग्रह बन गए यहाँ पर बुध, गुरु और सूर्य, जो कि लग्नेश, सप्तमेश, दशमेश और तृतीयेश। बलवान ग्रह चंद्रमा है शुक्र के साथ। चंद्रमा क्यों बलवान है? क्योंकि दिग्बली होकर बैठा है चतुर्थ स्थान में, धन स्थान का मालिक सुख स्थान में। शुक्र दिग्बल होकर बैठा है, इसलिए यहाँ पर बलवान है। इनकी कुंडली में जो पहला राजयोग है वो है परिवर्तन योग। शुक्र बुध का परिवर्तन, आपस में शुक्र चले गए बुध के घर में और बुध चले गए शुक्र के घर में, तो शुक्र बुध का परिवर्तन योग। तो पहला इनकी कुंडली में है परिवर्तन योग। दूसरा वरिष्ठ योग। सूर्य से चंद्रमा तीन छः नौ बारह भाव में होता है तो वरिष्ठ योग होता है। सूर्य पंचम भाव में, सूर्य से गिनेंगे तो चंद्रमा जो चतुर्थ स्थान में बैठे हुए हैं, सूर्य से गिनने पर चंद्रमा बारहवें आ जाएंगे, इसलिए वरिष्ठ योग है। नीच भंग राजयोग, सूर्य जन्म कुंडली में नीच का है, नवांश में उच्च का नीच भंग। शुक्र नीच का है लेकिन बुध के साथ परिवर्तन के कारण नीच भंग हो गया। अगला इनकी कुंडली में धर्म कर्माधिपति राजयोग है। क्यों? क्योंकि नवम स्थान से धर्म का विचार किया था, उसका स्वामी शनि कर्म के घर में गए हैं, तो धर्म कर्माधिपति राजयोग। सूर्य बुध की युति पंचम भाव में है तो बुधादित्य योग। जन्म कुंडली के तीसरे भाव में मंगल होना या किसी भी ग्रह का होना, पंचमेश का होना या तो तृतीयेश का होना तीसरे भाव में, और उस पर किसी शुभ ग्रह की दृष्टि, शुभ ग्रह बृहस्पति की दृष्टि है मंगल के ऊपर, और मंगल वहां पर बैठकर सौर्य योग का निर्माण कर रहे हैं। काम योग इनकी कुंडली में सप्तमे सप्तम स्थान में बैठा हुआ हो तो काम योग बनता है। आठवां इनकी कुंडली में है श्री महालक्ष्मी योग। नवमेश और पंचमेश केंद्र में या तो एक साथ हो या एक दूसरे को देखते हो तब बनता है श्री महालक्ष्मी योग। देखिए पंचमेश शुक्र हैं, चतुर्थ स्थान में बैठे हैं, नवमेश शनि दसम स्थान में बैठे हैं। शनि शुक्र एक दूसरे को दृष्टिपात कर रहे हैं, श्री महालक्ष्मी योग बन गया।
नौवा इनका हंस योग है, गुरु सप्तम स्थान में मूल त्रिकोण राशि में बैठे हैं स्वराशि के अंदर, तो हंस योग है गुरु के द्वारा। दसवां इनकी कुंडली में केंद्र त्रिकोण राजयोग है। केंद्र त्रिकोण राजयोग इसलिए क्योंकि त्रिकोण का स्वामी शनि केंद्र में चला गया तो केंद्र त्रिकोण राजयोग हो गया। शुक्र त्रिकोण का स्वामी होकर केंद्र में, बुध केंद्र का स्वामी होकर त्रिकोण में, तो केंद्र त्रिकोण राजयोग हो गया। ग्यारहवां तारणहार योग है। गुरु या तो लग्न में बैठा हुआ हो या फिर लग्न को देख रहा हो बलवान होकर, तो तारणहार योग बनता है। इस योग में जातक से ज़्यादा जातक के साथ जुड़ने वाले लोग ज़्यादा प्रगति करते हैं, ज़्यादा विकास करते हैं। बारहवां योग गज केसरी योग है। चंद्रमा से चतुर्थ दसम या सप्तम स्थान में, चंद्रमा से चतुर्थ सप्तम या दसम स्थान में गुरु हो या फिर गुरु से चतुर्थ सप्तम या दसम स्थान में चंद्रमा हो तो गज केसरी योग है। यहाँ देखिए चंद्रमा चतुर्थ स्थान में बैठा है, उससे चतुर्थ स्थान में गुरु है और गुरु से गिनेंगे तो दसम स्थान में चंद्रमा है, गज केसरी योग बना। तेरहवा इनकी कुंडली में जो योग है वो है शत्रुहंता योग। शत्रुहंता योग क्यों है? क्योंकि छठे स्थान का स्वामी मंगल है और एकादश स्थान का स्वामी मंगल है। छठा स्थान रोग चोट दुर्घटना कोर्ट केस का है, उस पर दो दो ग्रह की दृष्टि है, एक केतु की नौवीं दृष्टि है, एक मंगल की चतुर्थ दृष्टि है। मंगल शनि के समान फल देता है, केतु जो है वो मंगल के समान फल देता है, शनि जो है शनि के समान राहु फल देता है। शनिवत राहु कुजोवत केतु, तो मंगल के समान केतु जो है मंगल के समान फल देता है, शनि के समान राहु फल देता है। यहाँ पर केतु की नौवीं दृष्टि छठे स्थान के ऊपर और मंगल की चतुर्थ दृष्टि छठे भाव के ऊपर, दो दो अग्नि तत्व के ग्रह हैं। छठे स्थान को देख रहे हैं तो कहीं ना कहीं स्किन से रिलेटेड आपको बीमारी हो सकती है, स्किन डिजीज हो सकती है, क्योंकि दोनों अग्नि तत्व के ग्रह रोग स्थान को देख रहे हैं। यहाँ पर मंगल खुद के ही घर को देख रहा है, शत्रु हंता योग, चिंतित होने की कोई बात नहीं, अपने ही घर को देख रहा है। ज्योतिष शास्त्र का यह सूत्र यो यो भावः स्वामी दृष्टियुतो वा तस्य स्थानम वृद्धि, यानी जो भाव अपने ही स्वामी से दृष्टि या युत हो उस भाव की वृद्धि हो जाती है। ये सूत्र आपकी कुंडली में लागू होता है। चौदह इनकी कुंडली में जो चौदहवा योग है वो है मशहूर योग। जन्म कुंडली के दसम स्थान में कोई भी दो ग्रह बैठ जाए, चाहे वो योग कारक हो या मारक हो, तो बनता है मशहूर योग, जातक को मशहूर दिलाता है। और यहाँ पर तो नवमेश होकर बैठा है दसम स्थान में। अगला इनकी कुंडली में पंद्रहवा योग है जलधि योग। चतुर्थ स्थान में एक से अधिक शुभ ग्रह का होना जलधि योग बनता है। यहाँ पर दो दो शुभ ग्रह बने हुए हैं। कुछ राजयोग में कमी, राहु केतु की अक्ष में आ जाना, क्योंकि पंचमेश और द्वितीयेश जो यहाँ पर शुक्र पंचमेश और द्वितीयेश जो चंद्रमा है राहु के साथ आ गया, इसलिए इस भाव में कमी आ रही है। पढ़ाई से मन भटक रहा है और धन कमाने में थोड़ी सी धन से संबंधित समस्या उत्पन्न हो रही है। भाग्य में कमी इसलिए आ रही है क्योंकि भाग्य का स्वामी शनि दसम स्थान में गया है, हालांकि अच्छी स्थिति में है, धर्म कर्माधिपति राजयोग में है, किंतु शनि षडबल में भी तीसरे स्थान पर बलवान है, लेकिन केतु के साथ वहां पर श्रापी दोष पितृदोष में कमजोर हो रखा है। अब इनके प्रश्न को देखते हैं, जो कि प्रश्न का अधिक उत्तर मिल गया होगा इन्हीं राजयोग में। कितने राजयोग हैं, उनका कितना बल है, तो ग्रहों का बल भी मैंने बता दिया। राजयोग कितने हैं, तो पंद्रह टोटल राजयोग हैं, मैंने इनको दिखाया। महाधनी योग है या नहीं, तो इनकी कुंडली में गज केसरी योग, हंस योग, श्री महालक्ष्मी योग, तीन जो योग हैं ये गज केसरी योग, हंस योग और श्री महालक्ष्मी योग धन की कभी कमी होने नहीं देंगे।
गृहस्थ जीवन कैसा रहेगा? ओवरऑल अभी वर्तमान समय में राहु की दशा में चंद्रमा का अंतर चल रहा है, जो कि चंद्रमा का अंतर दशा रहेगा 18 नवंबर 2021 तक। उसके बाद एक वर्ष के लिए मंगल आएगा, यानी कि राहु का अंतिम फेज। फिर गुरु की दशा 2022 के लास्ट से शुरू हो जाएगा, यानी कि शुरुआती दौर से 2023 के शुरुआती से गुरु की दशा का प्रभाव जातक के ऊपर देखने को मिलेगा। गुरु की दशा, गुरु दाम्पत्य जीवन का मालिक, करियर का मालिक है। ओवरऑल गुरु की दशा अच्छी रहेगी। गृहस्थ जीवन पुत्र संतान के लिए इन्होंने ज़्यादा चिंतित हुआ है, पुत्र संतान के लिए प्रश्न किया है। पंचम स्थान से देखें तो यहाँ पर आपको गर्भपात होने का योग बनता है, पहला गर्भ आपका नष्ट हो जाएगा। उसका कारण ये इसलिए बन रहा है क्योंकि जहाँ आप राहु की दशा में विवाह किए तो राहु में मंगल आएगा, एक गर्भ नष्ट पक्का हो जाएगा, इसमें कोई दो राय नहीं, कोई संशय नहीं। सप्तम स्थान से पहला संतान पंचम स्थान से देखा जाता है, द्वितीय संतान सप्तम स्थान से, तृतीय संतान नवम स्थान से, चतुर्थ संतान एकादश से। तो इसलिए द्वितीय संतान नवम जो सप्तम से देखा जाता है उसका स्वामी गुरु खुद के ही घर में बैठा है, पुत्र संतान दे देंगे, कहीं कोई चिंता होने की जरूरत नहीं है। जीवन में शत्रु या तो इनके ऊपर हावी रहेंगे या ये उनके ऊपर हावी रहेंगे। शत्रु हंता योग है, शत्रु के लिए चिंतित नहीं करना है। गुरु की दशा कैसी रहेगी? गुरु की दशा ओवरऑल अच्छी है। बिजनेस के लिए दृष्टिकोण से कहते हैं तो आपकी जो कुंडली है वो विशेष रूप से आप जॉब के लिए नहीं अपितु बिजनेस के लिए ही बनी है। क्यों? आइए एक बार केपी पर दृष्टि डाल लेते हैं। तो देखिए इसमें आप उम्मीद करता हूँ कि आपको स्क्रीन पर दिखाई दे रहा होगा, सूर्य सात पाँच सात दस तीन सात, यानी सात सात को तीन बार रिपीट किया। सात बिजनेस का, दाम्पत्य जीवन का है, पाँच नेम फेम का, दसम कृति का होता है, तीसरा मेहनत का। तो सूर्य सात पाँच जो दिखा रहा है सात सात, वो जॉब के लिए कम और बिजनेस के लिए ज़्यादा दिखा रहा है सूर्य। तो सूर्य ओवरऑल आपके लिए बिजनेस के लिए सपोर्ट कर रहा है, वैवाहिक जीवन को भी देख रहा है, संतान सुख को भी देख रहा है, संतान सुख के लिए भी इंगित कर रहा है ये। चंद्रमा को देखें तो चंद्रमा चार चार दो दो तीन, चंद्रमा विशेष रूप से धन के लिए अच्छा है, सुख सुविधा के लिए। चार चार सुख का घर है तो सुख का घर दो बार रिपीट हो गया, दूसरा धन का दो बार रिपीट हो गया, तीसरा मेहनत का। तो मेहनत करेंगे धन सुख आता रहेगा। मंगल द, दस तीन छः ग्यारह दिखा रहा है तो तीसरा मेहनत, छठा कंपटीशन, दसवां जॉब और एकादश प्राप्ति। जॉब के लिए मंगल दिखा रहा है, किंतु अगर लास्ट फेस मंगल का 2022 से 23 में आएगा तो प्रयास कीजिए 21 से 22 का जो मंगल रहेगा, अगर जॉब का आपका जो तैयारी है वो उच्च लेवल का है तो जॉब मिल जाएगी, अन्यथा जॉब मिलने का योग बहुत कम दिखाई दे रहा है, पचास प्रतिशत दिखाई दे रहे हैं। बुध भी आपके लिए बिजनेस के लिए अच्छा है, साथ साथ सप्तम सप्तम भाव देख रहे हैं, दो बार रिपीट हो गया। जो जो भाव रिपीट हो रहे हैं ग्रह उसी भाव का ज़्यादा फल देता है। गुरु को देखें तो गुरु चार सात पाँच दो सात दस पाँच ग्यारह बारह, गुरु यहाँ पर सात पाँच से कॉम्बिनेशन बनाया हुआ है। ओवरऑल गुरु अच्छा रहेगा। गुरु की दशा में मंगल का अंतर, शनि का अंतर, राहु का अंतर, केतु का अंतर ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि ये पापी ग्रह ये ज़्यादातर इनके शत्रु भी बन जाते हैं और इस लग्न में कोई योगकारक भी नहीं। मंगल इनका शत्रु नहीं है गुरु का, लेकिन इस लग्न में ज़्यादा योगकारक नहीं है, ज़्यादा अच्छा भी इंडिकेट नहीं कर रहा।
केतु भी ज़्यादा अच्छा नहीं रहेगा। राहु और शनि तो ओवरऑल इस कुंडली के लिए अच्छा है, लेकिन राहु ओवरऑल गुरु की दशा में अच्छा नहीं रहेगा। गुरु की दशा में अंतर में राहु अच्छा नहीं रहेगा, क्योंकि स्वाभाविक सी बात है, एक दूसरे के शत्रु हो जाते हैं। यहाँ हम देख लेते हैं शुक्र का, तो चार चार दो पाँच बारह एक दो आठ नौ ओवरऑल ठीक है। केपी के अनुसार चार चार दो पाँच को रिपीट कर रहा है शुक्र। शुक्र हालांकि यहाँ पर सात बारह भी इंडिकेट कर रहा है, बारह आठ इंडिकेट कर रहा है, तो गुप्त संबंधी रोग और हॉस्पिटल जाने का भी योग दिखाई दे रहा है। शनि दस दस आठ आठ नौ नौ चार तेरह ओवरऑल शनि जन्म स्थान से दूर जाने पर नेम फेम देगा। राहु चार चार दो छः सुख सुविधा में देगा, लेकिन छठे स्थान बहुत परेशानियों से छठा स्थान को भी इंगित कर रहा है। केतु दस दस आठ नौ, तो केतु मान सम्मान के लिए अच्छा है, कहीं से कोई दिक्कत नहीं। अष्टक वर्ग पर एक बार दृष्टि डाल लेते हैं। प्रथम भाव को बत्तीस बिंदु मिले हैं, जो लग्न देखिए प्रथम भाव को बत्तीस बिंदु मिले हैं, हेल्थ अच्छे रहेंगे क्योंकि अट्ठाईस बिंदु से ये ज़्यादा हैं। द्वितीय स्थान को छत्तीस बिंदु, अट्ठाईस से ये बहुत ज़्यादा हो गए, आठ ज़्यादा हो गए, तो आठ आठ सोलह यानी कि छत्तीस, अट्ठाईस से आठ बिंदु ज़्यादा हो गए। धन के लिए चिंतित बिल्कुल नहीं होना है, मैं पूर्व में ही बता दिया हूँ। और मेहनत के घर को बत्तीस बिंदु, छब्बीस बिंदु चतुर्थ स्थान को, पंचम स्थान को अट्ठाईस, छठे को तीस, सप्तम को बाईस, अष्टम को चौबीस, नवम को पच्चीस, दसम को अट्ठाईस, एकादश को पच्चीस और द्वादश को मिले हैं जाकर उनतीस बिंदु। इनको मजबूत करना है चतुर्थ, सप्तम और एकादश भाव को। ये मजबूत कैसे होंगे, क्योंकि चतुर्थ स्थान में छब्बीस है, अट्ठाईस से दो कम रहा है, इसमें छः कम गया क्योंकि अट्ठाईस से सप्तम स्थान में बाईस मिले हैं तो छः कम गया। एकादश स्थान में पच्चीस मिले हैं, ये कैसे कम होगा? तो ये देखिए लग्नेश आपका बुध है, एक अच्छा क्वालिटी का पन्ना जरूर धारण कीजिए, चाहे तो सोने में भी धारण कर सकते हैं, अन्यथा आप चांदी में भी धारण कर लीजिए, अच्छा फल रहेगा। क्योंकि लग्नेश मृत अवस्था के साथ षडबल में पाँचवें नंबर पर आया है, पाँचवें नंबर पर कमजोर होकर बैठे, अच्छा क्वालिटी का पन्ना पहनिए, आजीवन अच्छा रहे। क्योंकि किसी भी राज्यों का फल लग्नेश की स्थिति पर निर्भर करता है। मैंने अधिक अनुभव में पाया है कि उन्हें उतना राजयोग का फल नहीं मिला जिनकी कुंडली में लग्नेश उतने बलवान नहीं थे। बात कर लेते हैं गुरु की, जिनकी दशा आने वाली है। गुरु की दशा के बाद शनि और बुध, इन दोनों ग्रहों की दशा अच्छी रहेगी। केतु की दशा अच्छा नहीं रहेगी, नहीं रहने वाली है, क्योंकि केतु अभी बहुत ज़्यादा दूर भी है। गुरु के देख लें तो गुरु सप्तमेश दसमेश होकर सप्तम स्थान में, मूल त्रिकोण राशि में हंस योग में, कुछ कमजोर भी है क्योंकि छठे स्थान पर षडबल में आ गया है। गुरु की दृष्टि एकादश भाव और एकादश भाव के स्वामी अर्थात एकादश मंगल पर है। धन के दृष्टिकोण से यह बहुत अच्छा है। गुरु की दशा होगी तो पुखराज एक अच्छी क्वालिटी का सोने में अथवा अष्ट धातु में जड़वा कर धारण करने से विशेष लाभ होगा। अभी मत पहनिएगा क्योंकि अभी पहनने से कोई लाभ नहीं मिलेगा। स्वाभाविक सी इसके पीछे एक प्रैक्टिकल बात है। किसी भी व्यक्ति को यदि प्रधानमंत्री बना दिया जाए और उसे पावर नहीं दिया जाए तो क्या वो व्यक्ति प्रधानमंत्री का जो अधिकार रहता है उसका वो नियम पालन कर पाएगा या उसका उपयोग कर पाएगा उस शक्ति का? तो जवाब है नहीं। इसलिए किसी भी ग्रह का दशा या अंतर्दशा का जो उसका रत्न किसी भी जातक, कोई भी जातक जो है अथवा जाति का किसी भी ग्रह का रत्न या उपरत्न जो पहने हुए हैं उसका ज़्यादातर फल उस ग्रह की दशा या अंतर्दशा में मिलते। सूर्य की उपासना आजीवन करते रहें। रविवार का उपयोग, सरसों का तेल, नमक और अदरक का सेवन बिल्कुल ना करें या इन सभी चीज़ों से संबंधित सेवन रविवार के दिन बिल्कुल ना करें। रविवार को आदित्य हृदय स्तोत्र का पाठ करें, सूर्य को विधिवत जल दें, इससे सूर्य आपको काफ़ी अच्छे रहेंगे। अब उसके बाद राज्यों की गणना हो गई। बिजनेस के लिए दृष्टिकोण से आपको Kp के अनुसार मैंने सारे ग्रह का वर्णन दे दिया आपके लिए। और विशेष रूप से ओवरऑल आपका Neumrology के अनुसार देखें तो 8 नवंबर उन्नीस सौ छियानवे का जन्मतिथि है, तो 8 के अनुसार शनि आ गया मूलांक जो आपका भाग्य का मालिक है, और जन्मदिन का मालिक आ गया शुक्र, क्योंकि शुक्रवार दिन है, तो पंचमेश और नवमेश का है। निस्संदेह आगे जाकर सुख सुविधाएं तो मिलेंगी, गुरु की दशा अच्छी रहने वाली, कोई ज़्यादा नहीं। सभी प्रश्नों का उत्तर मैंने यहाँ पर दिया है और ओवरऑल आगे भी अच्छा रहेगा, कोई ज़्यादा नहीं। गुरु का रत्न पहनेंगे सप्तम स्थान बली हो जाएगा, एकादश स्थान बली हो जाएगा। पन्ना पहनेंगे पंचम स्थान बली हो जाएगा, चतुर्थ स्थान बली हो जाएगा। क्यों? क्योंकि चतुर्थ स्थान का स्वामी बुध है, पंचम में बैठा है, तो अष्टक वर्ग में जो 26 बिंदु मिले चतुर्थ स्थान को, वो बलिवान हो जाएगा। बुध का रत्न पन्ना पहनने से, गुरु का रत्न पुखराज पहनने से, जो कि गुरु की दशा में पहनेंगे तो एकादश स्थान पर गुरु की दृष्टि रहेगी, वो बलवान हो जाएगा एकादश भाव, और सप्तम स्थान बलवान हो जाएगा जहाँ पर गुरु बैठा है। अब कुछ विशेष सूचना। अब कुछ दर्शकों का ये भी शिकायत रहता है कि हम तो प्रायः पिछले एक वर्षों से, दो वर्षों से जब ने आपने जब से आपने चैनल शुरू किया है हम जुड़े हुए हैं, तो हमारी जन्म कुंडली का चुनाव क्यों नहीं हो रहा है। देखिए दर्शकों, मैं ये बता देना चाहता हूँ कि मैं प्रतिदिन या किसी भी जातक अथवा जातिका की जन्म कुंडली का जो नाम घोषित करूंगा वो यूट्यूब कमेंट के माध्यम से घोषित करूंगा। अगर कोई भी जातक व्हाट्सएप के माध्यम से मेरे ऊपर जुड़े हुए हैं मेरे साथ, और वो ये चाहते हैं कि व्हाट्सएप के ही माध्यम से वो जुड़े हुए रहेंगे और उनका नाम चुनाव हो जाएगा, तो ये उनका भ्रम है। मैं जो भी निःशुल्क जन्म कुंडली अध्ययन के लिए चुनाव करूंगा, जन्म कुंडली विश्लेषण के लिए निःशुल्क का, वो यूट्यूब कमेंट के माध्यम से चुनाव करूंगा। इसलिए आप वीडियो देखते हैं, नो डाउट उसमें आप वीडियो कौन-कौन देखता है वो तो यूट्यूब जानता है, लेकिन आप वीडियो कौन-कौन देख रहे हैं ये मुझे जानने के लिए मैं कमेंट देखता हूँ। तो आप वीडियो देखिए और कमेंट करते रहिए। आने वाले समय में आपका भी कुंडली का विश्लेषण होगा। आपके बारे में मैंने जिनकी कुंडली का विश्लेषण हुआ, उम्मीद किया पूरा मैंने बताने का प्रयास किया हूँ। और यदि आपको शेष बच जाती है तो आप ऑफिशियल व्हाट्सएप नंबर पर संपर्क करके पुनः एक बार बात कर लीजिएगा। उसमें आपको समय 45 से 60 पूरे एक घंटे का समय दिया जाएगा। ठीक। जन्म।